Hello and welcome to SGR Education. Cognitive and comparative psychologist क्या होता है, इस तरह के ऑप्शंस आपने आजकल पेपर 1 के teaching aptitude और रिसर्च के बहुत सारे क्वेश्चंस में जो है वो देखा होगा। तो देखिए क्या होते हैं एग्जैक्टली, क्या डिफरेंस होता है इन दोनों के बीच में, ये जानेंगे इस वीडियो के अंदर। पेपर 1 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, cognition पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो सोचा इस टॉपिक को कवर किया जाए। आप मुझे पेपर 1 एंड कॉमर्स के लिए मेरी प्रोफाइल Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर रोज़ रात को जो 10 बजे फ्री क्लास होती है उसमें एनरोल करिए, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम का जो है वो पहले कमेंट में मिलेगा। टेलीग्राम में सभी क्लासेस के लिंक टाइमली शेयर हो जाते हैं ताकि आप किसी भी क्लास को मिस ना करें। SGRYT code के साथ इस क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं। इसमें हम 2021 के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं पिछले साल के वो सॉल्व कर रहे हैं डेली। तो देखिए सबसे पहले cognitive psychologist की बात आती है तो वो ये इन्वेस्टिगेट करते हैं कि लोग सोचते कैसे हैं, लोग टॉपिक्स के बारे में कैसे डिसीजंस लेते हैं, जो कि cognition का काम है, थिंकिंग। तो इसीलिए प्रॉब्लम सॉल्विंग किस तरीके से लोग जो है अपनाते हैं, किस तरीके से प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढते हैं, तो ये cognitive psychologist का काम रहता है। ये इस तरह के साइकोलॉजिस्ट ज़्यादातर इस चीज़ में इंटरेस्टेड होते हैं कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है, हम चीज़ों के पैटर्न कैसे समझते हैं, हम इन्फॉर्मेशन को कैसे स्टोर करते हैं, जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो उस इन्फॉर्मेशन को हम कैसे रिट्राइव करते हैं। साथ ही साथ जो है cognitive psychologist जो है वो कई वैरायटी ऑफ सेटिंग्स में काम करते हैं, जैसे यूनिवर्सिटीज़ हो गई, रिसर्च सेंटर्स हो गए, रिहेबिलिटेशन फैसिलिटीज़ हो गई, हॉस्पिटल्स हो गए, सरकारी एजेंसीज हो गई, प्राइवेट प्रैक्टिस हो गई। क्योंकि इस फील्ड के जो प्रोफेशनल्स हैं वो कई तरह की रेंज ऑफ ड्यूटीज़ करते हैं, जो कि रिसर्च और ऑब्वियसली पेशेंट्स के साथ काम करना, उनकी मनोदशा का समझना और उनको जो है किस तरीके से वो सोचते हैं, इस पैटर्न को समझना। तो अदर एरियाज ऑफ साइकोलॉजी को अगर आप ध्यान में रखें तो cognitive psychologist जो है ऑफन क्या करते हैं कि चूज करते हैं स्पेशलाइज करने के लिए इस एरिया में, जैसे मेमोरी हो गया, comprehension, knowledge, language development, attention, problem solving, learning disabilities. तो ये काम जो है कि लोग कैसे सोचते हैं, कैसे डिसीजन मेकिंग होती है, कैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग होती है, ये मेन डोमेन होती है cognitive psychologist की। ऑन the other hand जो Comparative Psychologist हैं वो ये जानना चाहते हैं कि लोग कैसे बिहेव करते हैं, जैसे ये डिफरेंट स्पीशीज के बिहेवियर को स्टडी करते हैं, इंसान कैसे बिहेव करते हैं, एनिमल्स कैसे स्टडी करते हैं। तो आपको लगेगा कि एनिमल्स क्यों जो है स्टडी किए जाते हैं। देखिए एनिमल्स और ह्यूमन में जो है कभी कभी ये देखने को मिलता है कि कुछ ऐसी स्पीशीज हैं जो कि कॉमनली बिहेव करती हैं, तो जब वही एक्सपेरिमेंट्स आपके एनिमल पे किए जाते हैं तो उससे पता लगाया जा सकता है ह्यूमन बिहेवियर के बारे में। तो जितने आज तक आपने एग्जाम्पल पढ़े हैं, जैसे थॉर्नडाइक का कैट्स के साथ एक्सपेरिमेंट है तो वो Comparative Psychologist की कैटेगरी में आते हैं। पावलोव का जो काम है डॉग्स के साथ वो Comparative Psychologist की कैटेगरी में आता है। स्किनर का जो काम है पिजन्स के साथ वो Comparative Psychologist की जो है कैटेगरी में आता है। कुछ एग्जाम्पल्स हैं Comparative साइकोलॉजी के जिसमें कि एनिमल बिहेवियर आपको इंसाइट देता है कि ह्यूमन कैसे काम करेगा। तो जितना भी आप पावलोव की डॉग की थ्योरी के अंदर स्टिमुलस रिस्पॉन्स मॉडल पढ़ते हैं कि किस तरीके से जो है स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को जो है आप कंडीशन करते हैं, स्किनर का जो काम है पिजन्स के साथ या थॉर्नडाइक का जो काम है कैट के साथ, इस तरह की चीज़ें जो है जो ह्यूमन बिहेवियर के बारे में जिन्होंने बहुत सी बातें हमको बताई जिन थ्योरीज ने, वो भी एनिमल्स पे की गई। और ऑब्वियसली इसीलिए स्टडी करना बिहेवियर रिस्पॉन्सिव ऑफ एनिमल्स जो है, जैसे रैट्स एंड डॉग्स जो है, ये इंसाइट पैदा करता है ह्यूमन बिहेवियर में। देखिए ये ज़माना अलग था जिस ज़माने में इस तरह की स्टडीज़ हुआ करती थी। मैं ये मानता हूँ कि आजकल इस तरह की स्टडीज़ कम हुई हैं, लेकिन बहुत हद तक जो है जो एनिमल्स के ऊपर क्रुएल्टी है, ये भी बहुत चीज़ें जो है वो सामने आती हैं इस तरह की स्टडीज़ से। तो मैं पर्सनली अगर कहूँ तो मैं इस तरह की स्टडीज़ का जो है वो बहुत ज़्यादा सपोर्टर नहीं हूँ, लेकिन ये फिर भी की जाती हैं, ऑब्वियस सी बात है। और आप लोगों को मुझे बताना ज़रूरी है कि Comparative Psychologist जो है तो जो थॉर्नडाइक है, पावलोव है, स्किनर, ये Comparative Psychologist की कैटेगरी में आते हैं। अभी हमारे काफ़ी सारे कोर्सेज चल रहे हैं जो कि JRF mission तो आपका जून 2022 है, जिसमें हम रिविजन प्लस MCQ कर रहे हैं। पेपर 1 के इसको जरूर फॉलो करिए। इसमें पेपर 1 मैं ले रहा हूँ, बाकी आपके बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, आप जैसे कि स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ऑलमोस्ट 11 सब्जेक्ट के साथ ये कोर्स लॉन्च हुआ है और प्राइस हाइक होने वाले, तो आप अपना सब्सक्रिप्शन SGRYD code के साथ ले सकते हैं। फिलहाल ये ऑफर तो खत्म हो गया है, 11 मई तक ही था, तो अगर और कोई ऑफर आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। और इस सब्सक्रिप्शन के साथ अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं और ये सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस रहेंगे कोड लगाने के बाद। तो अगर कोई भी व्यक्ति अगर आपसे सपोर्ट कर सकता है सब्सक्रिप्शन तो वो ले प्लस का, कॉमर्स और पेपर 1 की जो है प्लस की तैयारी के लिए। अगर नहीं कर सकते तो 10 बजे की जो फ्री क्लासेस है उसमें सॉल्व करिए क्वेश्चन और इस कोड के थ्रू अनलॉक कर लीजिए सारा फ्री कंटेंट। मैंने रिसेंटली टेलीग्राम में कुछ PDF डाली है जिसमें सभी फ्री क्लासेस की लिस्ट भी है, पेड क्लासेस की लिस्ट भी है, तो आप जो चाहें वो एक्सेस कर सकते हैं। Thank you so much.